जब इस देश के युवा और छात्रों से दुश्मनी क्यों निकाल रहे हैं? जब इस देश के युवा और छात्र फीस वृधी के लिए पूरे देश में अंदोलन करते हैं, तो मोदी जी आपकी सरकार उन पर लाठियां भांजती हैं. जब इस देश के चात्र समयधान बचाने के लिए समयधान बचाओ रैलियां निकालते हैं, तो आपकी सरकार उन पर लाठियां भांजती हैं, उनको देश द्रोही कहती हैं, उनके उपर अत्याचार करती हैं. ये वो ही चात्र हैं मोदी और शाजी, जिनको युवई वही युवई हैं, जिनको सबज बाग दिखाकर दो करोड रोजगार का वाइदा देकर आप सत्ता में आये थे. आज उनी युवाउं की आवाज को आप दबाने की कोशिश कर रहे हैं, जो युवा देश के समिधान पर होने वाले हमलो, देश के प्रजातंतर पर होने वाले हमलो, पीस वरीदी पर होने वाले हमलो, सिक्षा पर होने वाले हमलो, विशफ विद्यालों की स्वायतता पर हो उनके खिलाफ जब वो विरोध करते हैं तो मोदी जी आप उनकी आवाज दबाते हैं ये समझ लीजिए उनकी आवाज कभी दब नहीं पाएगी उनकी युवां और चात्रों के आवाज जितना दबाएंगे वो उतना बुलंद होगी पुलिस को पुलिस को दमन का हथियार बन कीजिए मोदी जी और शाजी सरकार प्रायोजित आतंक वे गुंडागर्दी बंद कीजिए जब इस देश का युवा और चात्र खड़ा हो गया तो फिर जान लीजिए वो सरकार एंकारी सरकार का सिहासना जो डोल रहा है इसलिए वो अत्याचार कर रही है आप सब्ता में नहीं रहे पाएंगे ताजा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें